चलिए दोस्तों, आज जो है कि जो भी मैं क्वेश्चन इस वीडियो में बताने वाला हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि स्पर्श रेखा और अभिलंब से जो है कि रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। और हमारे साथ जो है कि शुरू से अंत तक जो है कि हमारे साथ जुड़ रहेगा। और ये वीडियो आपको ज़्यादा पसंद आएगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। और हाँ, इसके पिछले वाले वीडियो में हम लोग कंप्लीट देख चुके हैं, इस पर बेसिक जो भी आधारित जो है कि सूत्र थे सभी सूत्रों को हम लोग देखे थे, इस बिल्कुल जो है बेसिक लेवल से देखा गया था और फार्मूला भी हम सभी यहाँ पर रखे हुए थे और दो एग्जाम्पल भी आपको बताया गया था, ठीक है। तो उन चीज़ों को आप पढ़े होंगे तो आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा इस वीडियो में भी। और अभी तक आप उसे नहीं देख पाए हैं तो आई बटन पे लिंक आ रहा है, क्लिक करके वहाँ से आप देख सकते हैं, या नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है वहाँ से भी आप जाकर देख सकते हैं। चलिए हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर हम लोग बात करते हैं, पहला क्वेश्चन आपका लिया गया है। देखिए पहला क्वेश्चन किस टाइप का है, ध्यान से आप देखते रहिए। क्वेश्चन नंबर पहला क्वेश्चन दे, दे रखा है कि दीर्घवृत्त, ठीक है, दीर्घवृत्त दिया हुआ है कि दीर्घवृत्त four x square plus three y square is equal to है चौबीस, ठीक है। के दिया हुआ है बिंदु, बिंदु दिया गया है करणी में तीन कामा दो पर स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा, ठीक है, क्या पूछ रहा है, स्पर्श रेखा एवं अभिलंब, अभिलंब का समीकरण, समीकरण ज्ञात कीजिए, ठीक है, ज्ञात कीजिए। देखिए ध्यान दीजिएगा इसमें क्या क्या आपको फाइंड करना है। ये जो आपका क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि हमारे साथ शुरू से अंत तक जुड़े रहेगा, जो कि जो भी मैं क्वेश्चन इस वीडियो में बताऊंगा आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। यहाँ पर ये कह रहा है कि जो भी ये दीर्घवृत्त दिया हुआ है, ये बिंदु भी आपके दिए गए हैं और कह रहे कि स्पर्श रेखा और अभिलंब का समीकरण ज्ञात कीजिए। तो आपको पता ही है कि स्पर्श रेखा का समीकरण क्या होता है और अभिलंब का समीकरण क्या होता है। तो हम लोग बिल्कुल जो है कि बेसिक लेवल से इसके पिछले वाले वीडियो में पढ़ चुके हैं और अभी तक उस वीडियो को नहीं देख पाए हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइएगा या डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, आप वहां से जो है कि देख सकते हैं इस वीडियो को, जो कि बहुत ही बेसिक लेवल से बताया गया था और उस चीज़ को आप पढ़ लिए होंगे तो ये चीज़ आप खुद सोल्यूशन कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं इस वीडियो में भी बता दे रहा हूँ, जो भी आपके कोई जो है कि महत्वपूर्ण क्वेश्चन लिए गए हैं सभी का सोल्यूशन मैं इस वीडियो में कराऊंगा। तो हमारे साथ शुरू से लेकर अंत तक जुड़े रहेगा। चलिए हम लोग इसका सोल्यूशन करके देखते हैं। तो आपको पता ही है कि कभी भी दीर्घवृत्त या वक्र दिया हो तो सबसे पहले कभी भी समीकरण स्पर्श रेखा का या आपको जो है कि अभिलंब का समीकरण आपको फाइंड करना हो तो सबसे पहले हम लोग प्रवणता फाइंड करनी पड़ती है। स्पर्श रेखा की प्रवणता निकालना पड़ेगा और अभिलंब की क्या प्रवणता, दोनों प्रवणताएं आपको क्या करनी होती है, फाइंड करनी होती है। यहाँ पर जो आपका दीर्घवृत्त का ये समीकरण दे रखा है, इससे हम लोग हर हाल में d y by d x find करेंगे। क्या निकालेंगे, डी वाई बटा में डी एक्स।
तो चलिए ये जो आपका दिया हुआ है, यानी कि दिया हुआ है क्या, four x square plus three y square is equal to आपका दिया हुआ है चौबीस। इसका करेंगे एक्स के सापेक्ष, एक्स के सापेक्ष क्या करेंगे, अवकलन। अवकलन करने पर, ठीक है, ध्यान से आप देखिएगा। अब यहाँ पर अवकलन करेंगे तो चार गुणे, यहाँ पर डायरेक्ट मैं अवकलन कर रहा हूँ क्योंकि बेसिक चीज़ें आप लोगों को बता बता चुके हैं कि कैसे जो है कि अवकलन आपका किया जाता है। यक्स स्क्वायर का अवकलन करेंगे तो यह टू एक्स हो जाता है, प्लस यहाँ पर है थ्री मल्टीप्लाई वाई स्क्वायर का करेंगे तो ये एक्स नहीं है वाई है, तो वाई को हम लोग एक्स मानेंगे, तो एक्स मानेंगे तो वाई स्क्वायर का अवकलन करेंगे तो आपका टू वाई हो जाएगा। वास्तव में अब ये नियम ये चलता है अवकलन का कि जिसको आप यक्स मानते हैं फिर उसका क्या किया जाता है, अवकलन आपका किया जाता है, ठीक है। तो y को x माने हैं तो y का अवकलन करेंगे तो आपको पता ही है कि dy बटा में क्या हो जाता है, dx। अब कभी भी अंकों का अवकलन करते हैं तो क्या हो जाता है, जीरो। यहाँ पर देखिए चार दूनी के आठ, आठ को उधर भेजेंगे तो यह हो जाएगा तीन दूनी के छः, यानी कि यह हो जाएगा छः वाई डी वाई बटा में क्या हो जाएगा, d x is equal to चार दूनी के आठ, इधर प्लस में उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा आठ एक्स। यहाँ पर देखिए दो तीन छः, दो चौके आठ, यानी कि यहाँ से डी वाई बटा में हम लोग डी एक्स निकालें यह हो जाएगा माइनस चार एक्स। ये डी वाई बाई डी एक्स का ये गुणांक है, थ्री वाई बचा हुआ है तो बटा में क्या हो जाएगा थ्री वाई। क्या ये डी वाई बटा में डी एक्स पता हो गया। और ये जो डी वाई बटा में डी एक्स है, हम लोग स्पर्श रेखा की क्या चाहिए, प्रवणता चाहिए। ये पूर्णता है लेकिन हम लोग को स्पर्श रेखा की पूर्णता चाहिए। तो आपका बिंदु दिया गया है, बिंदु क्या किया है, दिया गया है। तो आप निकालेंगे कैसे, लिखेंगे कि बिंदु करणी में तीन कामा दो पर स्पर्श रेखा की प्रवणता, प्रवणता। तो जब प्रवणता आप लोग फाइंड करेंगे मेरे प्रिय छात्रों तो आपका होता है dy बटा में क्या, dx। किस बिंदु पर आप फाइंड कर रहे हैं, करणी में थ्री और किस पे, टू पे, यानी कि एक मान x का होता है दूसरा मान y का, लेकिन आपका dy बटा में dx पता है ये, तो आप रखेंगे फोर मल्टीप्लाई x के जगह पर आपका पहला मान, ये जो पहला मान है x का है तो करणी में आपका हो जाएगा थ्री बटा में थ्री मल्टीप्लाई y की जगह पर क्या है दो, तो यहाँ पर रख देंगे दो, कटा देंगे दो दूनी के चार हो जाएगा। देखिए करणी में तीन है तो करणी में तीन से नीचे गुणा कर दीजिए, करणी में तीन से ऊपर, इन ऊपर नीचे करणी में तीन से परिमेयकरण कर देंगे तो यहाँ पर आपका फाइंड हो जाएगा। देखिए करणी में तीन से करणी में तीन में तीन हट जाएगा, यानी कि माइनस टू मल्टीप्लाई थ्री बचा, डिवाइड बाई इसका मल्टीप्लाई करेंगे थ्री अंडर रूट थ्री, तीन से तीन क्या हुआ कट गया, तो ये टोटल वैल्यू जो बचा हुआ है, टोटल वैल्यू आपका बच गया माइनस टू अपान करणी में कितना थ्री, यानी कि ये स्पर्श रेखा की क्या है, प्रवणता है। स्पर्श रेखा की हम लोग प्रवणता फाइंड कर लिए तो आसानी से जो है कि हम लोग स्पर्श रेखा का समीकरण भी निकाल सकते हैं। ये आपको कंफर्म हुआ। अब यहाँ पर हम लोग देखिए कि स्पर्श रेखा का जब भी समीकरण निकालेंगे तो स्पर्श रेखा की प्रवणता चाहिए, तो प्रवणता फाइंड कर लिए। अब यहाँ पर अभिलंब का जब समीकरण निकालना होगा तो अभिलंब की प्रवणता भी निकालनी है। अभिलंब का क्या प्रवणता, यानी कि आपको फाइंड करना है यहाँ पर अभिलंब की प्रवणता भी हम लोग एक ही बार निकाल लें। तो यहाँ पर हम लोग निकाल लेते हैं अभिलंब की प्रवणता, प्रवणता। तो अभिलंब की प्रवणता निकालेंगे तो बस ये सिंपल होता है, माइनस लगा देते हैं एक बटा में जो स्पर्श रेखा की प्रवणता है उसको रख देते हैं, तो यानी कि टू बटा में अंडर रूट क्या थ्री, माइनस से माइनस कर ये भिन्न पलट जाती है, तो यानी कि यह हो जाएगा करनी में तीन बटा में क्या दो। अभिलंब की प्रवणता पता चल गई, स्पर्श रेखा की प्रवणता पता चल जाएगी, तो आसानी से हम लोग जो है इसका समीकरण फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है कि क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन को याद रखिएगा। पहली कंडीशन में आपको फाइंड करना है स्पर्श रेखा का क्या समीकरण, यानी कि लिखेंगे आप कि बिंदु करनी में थ्री कामा टू पर स्पर्श रेखा का समीकरण, स्पर्श रेखा का क्या निकालना है समीकरण। तो फार्मूला क्या कहता है, कहता है फार्मूला कि y minus y one is equal to आपको आपका चाहिए dy बटा में dx चाहिए, यानी कि एक्स वन और क्या y one, x one y one बोले तो आपका ये जो बिंदु है उस पर जो, यानी इस बिंदु पर जो प्रवणता फाइंड हुई है, यानी dy by D x आपकी स्पर्श रेखा की प्रवणता है जो कि हम लोग यहाँ पे निकाल चुके हैं, ये चाहिए। आप बटा कोष्टक में होता है x माइनस क्या एक्स वन, ये जो है मैं फार्मूला यहाँ पे रख दिया हूँ ताकि आपका कंफ्यूजन दूर हो जाए। तो ये फार्मूला आप लोग याद रखिएगा और आपको ये फार्मूला पता भी होगा, आप लोग पिछले वाले वीडियो को पढ़े होंगे तो ठीक है। यहाँ पर आपका हो जाएगा y माइनस वाई वन, ये एक्स वन है, ये क्या है वाई वन है, तो एक्स वन का सॉरी ये एक्स वन है, ये वाई वन है, तो वाई वन का मान टू है इज इक्वल टू ये जो स्पर्श रेखा की प्रवणता है कितना फाइंड हुआ है minus two by under root में क्या है थ्री, कोष्टक में x माइनस एक्स वन का मान कितना है मेरे प्रिय छात्रों आपका है करणी में क्या थ्री। क्या ये चीज़ समझ में आ रही है? अब इसके बाद हम मल्टीप्लाई करेंगे तिर्यक, हर एक मान का तिर्यक मल्टीप्लाई करनी में तीन से इन दोनों में, तो ये आपका हो जाएगा करनी में थ्री वाई माइनस करनी में दो, यानी कि ये हो जाएगा two under root three is equal to minus two से इसमें गुणा करेंगे तो minus two x minus minus आपका प्लस हो जाएगा टू करनी में क्या थ्री। सभी को हम लोग एक तरफ कर दें तो यहाँ पर एक्स वालों को पहले कीजिए तो ये माइनस इधर आएगा तो प्लस, यानी कि टू एक्स प्लस यहाँ पर हो जाएगा करने में थ्री वाई, यहाँ पर हो जाएगा minus two under root three, ये आपका प्लस इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा two under root three is equal to क्या हो जाएगा जीरो। यहाँ पर आपका हो जाएगा टू एक्स प्लस करनी में three y minus two two आपका फोर, अंडर रूट में क्या हो जाएगा थ्री is equal to zero. ये है मेरे प्रिय छात्रों आपकी स्पर्श रेखा का क्या है समीकरण। एक आंसर फाइंड हो गया है जो कि आपको अच्छी तरह से ये चीज़ समझ में आ भी गया होगा। अगला जो प्रोसेस आपको फाइंड करना है, अगले में आपको निकालना है, दूसरी कंडीशन ये आपको आपसे पूछ रहा है कि अभिलंब का समीकरण, अभिलंब का समीकरण कैसे निकालते हैं, यहाँ पर देखिए। फिर आप लिखेंगे कि बिंदु करणी में तीन कामा दो पर अभिलंब, ठीक है, रेखा का समीकरण, अभिलंब रेखा का क्या निकालना है समीकरण। फार्मूला क्या बनता है, पहले फार्मूला अप्लाई करेंगे, y माइनस वाई वन होता है, is equal to होता है, माइनस एक बटा में होता है डी वाई बटा में क्या होता है डी एक्स, यानी कि डी वाई बटा में डी एक्स एक्स वन और क्या कामा वाई वन, यानी कि जो आप फाइंड किए हैं ये पूरा जो है कि क्या है स्पर्श रेखा की क्या है, सॉरी अभिलंब की प्रवणता है। कोष्टक में आपका होता है x माइनस क्या एक्स वन, तो ये आपका जो है फार्मूला मैं यहाँ पर भी रख दिया हूँ। अब चलिए हम लोग यहाँ पर मान पुट करके देखते हैं आपका क्या मान आने वाला है। यहाँ पर हो जाएगा y माइनस वाई वन का वैल्यू बोलिए, ये एक्स वन है ये वाई वन, यानी कि टू हो जाएगा। अब ये पूरा जो वैल्यू है अभिलंब की प्रवणता है, टोटल अभिलंब की प्रवणता है जो कि हम लोग फाइंड कर चुके हैं, तो आप टोटल की जगह पर रख सकते हैं करनी में तीन बटा में दो, कोष्टक में x माइनस एक्स वन का जो वैल्यू है करनी में क्या है थ्री। यहाँ से हम लोग फिर करेंगे तिर्यक मल्टीप्लाई, दो से y में करेंगे तो यहाँ पर टू वाई हो जाएगा माइनस दो दूनी के चार, यहाँ पर करनी में थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो करनी में थ्री एक्स माइनस करनी में क्या थ्री, ठीक है, करनी में थ्री से करनी में थ्री में आपका क्या हो जाएगा थ्री। सभी को हम लोग एक तरफ कर दें, यानी कि इसको इधर भेजें तो ये आपका प्लस इधर आएगा तो माइनस करनी में थ्री एक्स हो जाएगा, ठीक है, ये आपका हो जाएगा प्लस टू वाई हो जाएगा माइनस फोर, ये आपका माइनस इधर आएगा तो प्लस क्या हो जाएगा थ्री is equal to zero. यहाँ पर ध्यान दीजिएगा माइनस करनी में थ्री एक्स है प्लस आपका टू वाई, ये दोनों घटेंगे तो आपका हो जाएगा minus one is equal to zero. Minus से सभी में आपका भाग दिया जाएगा, करने में three x minus two y plus क्या हो जाएगा वन is equal to zero. तो ये है टोटल आपका फाइनल आंसर, ठीक है। तो ये चीज़ें दोनों आपको समझ में अच्छी तरह से आ गई होगी कि दोनों जो तरीका आपका अप्लाई किया जा रहा है किस तरह से अप्लाई किया जा रहा है और क्या आपको फाइंड करना है, तो ये आपका जो है फाइनल आंसर है। यानी कभी भी आपका समीकरण दे दे और बिंदु दे दे तो आपसे स्पर्श रेखा और अभिलंब पूछता है तो आप सेम ऐसे ही फाइंड करेंगे। तो ये चीज़ आपको अच्छी तरह समझ में आ गई होगी क्योंकि स्टेप बाय स्टेप मैं अच्छी तरह से आपको समझा दिया हूँ, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न देखते हैं किस टाइप का वो क्वेश्चन हमने लिया हुआ है। तो चलिए हम लोग देखते हैं अगला प्रश्न।
ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई है। चलिए इसी के साथ मैं बढ़ता हूँ अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न जो है बहुत ही मज़ेदार है, ज़्यादा आपका कठिन भी नहीं है, यदि फार्मूला आपको पता हो तो आप आसानी से हल कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग देख लेते हैं अगला क्वेश्चन जो है किस टाइप का लिया गया है, और हमारे साथ जो है शुरू से अंत तक जुड़े रहिएगा। ठीक है, चलिए तो मैं इस सभी चीज़ों को हटा देता हूँ, इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं आगे। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन जो है कि लिया गया है, देखिए क्या इसमें दे रखा है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है इसमें कि वक्र दिया हुआ है, वक्र जो है y बराबर दिया हुआ है एक्स क्यू पर वह बिंदु, यानी कि आपको बिंदु फाइंड करना है, इसमें ध्यान दीजिएगा, वह बिंदु ज्ञात कीजिए, ज्ञात कीजिए, वह बिंदु ज्ञात कीजिए जिस पर, जिस पर खींची गई, खींची गई स्पर्श रेखा, खींची गई स्पर्श रेखा एक्स अक्ष, स्पर्श रेखा एक्स अक्ष को 60 डिग्री के कोण, 60 डिग्री के कोण पर काटती है। ठीक है, ये चीज आपको आपका दे रखा है और इसमें आपसे पूछ रहा है बिंदु। देखिए इसमें आपसे क्या पूछ रहा है, बिंदु आपसे पूछ रहा है। तो बिंदु के लिए देखिए यहाँ पर आपका कोण पता है, आपका कोण पता है, तो आपको पता है कि जब भी प्रवणता हम लोग फाइंड करेंगे, यानी कि dy by D x हम लोग निकालते हैं, यानी कि dy by D x को ही हम लोग एम कहते हैं, प्रवणता भी कहते हैं, वह बराबर होता है टेन थीटा की, यानी स्पर्श रेखा की जो प्रवणता होती है वह बराबर होता है टेन। आपको बताया गया था फार्मूले में कि टेन साई बताया गया था ना, टेन साई बताया गया था, जो कि साई आपका एक्स अक्ष के साथ जो है बना हुआ कोण होता है। ठीक है, यहाँ पर आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पर कोण दिया हुआ है, यहाँ पर क्या दिया हुआ है कोण, जो आपका dy by D x इस वक्र से हम लोग फाइंड करेंगे वह टेन साई के जो है कि बराबर लेंगे। क्यों भाई? क्योंकि आपका कोण दे रखा है और dy by D x यानी पूर्णता और कोण, यानी कि आपको पता है कि यहाँ पर देखिए ये dy by D x जो होता है, यानी कि जो यम होता है यही बराबर होता है क्या, टेन साई के। टेन किसके होता है, साई के आपका होता है, तो साई आप ऐसे बना लेंगे टेन साई के। ये जो है आपकी स्पर्श रेखा की क्या है, प्रवणता है। तो यहाँ पर जो dy by D x यानी यम का जो मान है वह टेन साई के बराबर होगा, क्योंकि यहाँ पर एंगल दे रखा है। तो हम लोग dy by D x निकाल लें और जितना आपका dy by D x आएगा वह टेन साई के बराबर करके हम लोग हर हाल में निकालना है एक्स का मान। और एक्स का मान जब निकालेंगे और एक्स का मान निकाल करके वक्र में रखते हैं तो आसानी से हम लोगों को दो बिंदु पता चल जाएगा, यानी कि एक एक्स का मान एक वाई का मान निकलेगा और वो जो मान निकलेंगे वही आपके कहलाएंगे क्या, बिंदु आपके कहलाएंगे। ठीक है, तो इतना चीज़ जो है आपको फाइंड करना है हर हाल में। ठीक है, यहाँ पर चलिए हम लोग शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर जो है कि दिया हुआ है वक्र, देखिए वक्र दिया हुआ है y बराबर दिया हुआ है x के सर पे तीन, ये है equation number first. Equation number कितना है, फर्स्ट। यहाँ पर करना है x के सापेक्ष अवकलन, तो यहाँ पर आप फिर लिखेंगे कि x के सापेक्ष, ठीक है, अवकलन करने पर, तो y का अवकलन जब भी करेंगे मेरे प्रिय छात्रों तो dy बटा में क्या हो जाएगा, dx is equal to x cube का करेंगे तो थ्री एक्स क्या हो जाएगा, स्क्वायर। क्या ये dy by D x पता चल गई? अब आपको पता है कि जो dy by D x है वह स्पर्श रेखा की प्रवणता भी कहलाती है, लेकिन यहाँ पर कोण दिया हुआ है तो यह जो आपका dy by D x है यह टेन साइन के बराबर होगा, यह टेन थीटा भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो आपकी बुक में फार्मूला दिया है मैं वहाँ पे साइन रख दिया, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर अब आप लोग लिखेंगे कि प्रश्न के अनुसार आप ले सकते हैं, प्रश्नानुसार भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या ले सकते हैं, प्रश्नानुसार ले सकते हैं। तो लिखेंगे आप स्पर्श रेखा की प्रवणता, प्रवणता। तो स्पर्श रेखा की जो प्रवणता है मेरे प्रिय, प्रिय छात्रों, dy बटा में डी एक्स या इसी को हम लोग यम भी कहते हैं, यह बराबर होगा क्या, टेन साई के बराबर होगा। क्यों भाई टेन साई के बराबर होगा? क्योंकि आपका यहाँ पर एंगल जो है कि दिया हुआ है, और एंगल जब दिया हुआ है तो यहाँ पर जो है कि टेन के बराबर लेना पड़ेगा। यदि आपका बिंदु दिया रहता तो यहाँ से हम लोग बिंदु रख करके इस मान में बिंदु रख करके आसानी से जो है कि हम लोग निकाल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर कोण दिया हुआ है, ये जो आपका dy by D x total find हुआ है वह टेन साई के आपको बराबर लेना पड़ेगा। ध्यान दीजिएगा, कभी भी आपका कोण दिया हो तो आप इस तरह से करेंगे, ठीक है। कब क्या निकालने के लिए, बिंदु पता करने के लिए, ठीक है। या यदि यही देता कि यक्स अक्ष के समांतर होगा तो तो आसानी से हो जाता। जब यक्स अक्ष के समांतर होगा तो यह जो स्पर्श रेखा की प्रवणता है dy बटा में डी एक्स को किसके लेना पड़ेगा, जीरो के बराबर जो है कि आपको लेकर के तुरंत एक्स का मान फाइंड करना है। लेकिन यहाँ पर कोण दिया हुआ है, जो dy by D x आपका है वह टेन साई के बराबर लेना पड़ेगा, ठीक है। तो सारी कंडीशनें हम लोग पढ़ चुके हैं पहले भी। यहाँ पर dy by D x का जो मान है आपका फाइंड हुआ है थ्री एक्स स्क्वायर और टेन जो टेन साई का जो मान है यानी एंगल जो है कितने डिग्री का है, साठ डिग्री का। यहाँ पर हो जाएगा three x square is equal to tan साठ डिग्री का मान आपको पता ही है कि होता है करणी में तीन, ठीक है। यहाँ पर तो आपका ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा करणी में थ्री बटा में थ्री, ठीक है। यहाँ पर हम लोग कर देते हैं परिमेयकरण। क्या करते हैं, परिमेयकरण। तो करणी में तीन से नीचे गुणा, करणी में तीन से ऊपर। अब क्यों परिमेयकरण कर रहे हैं, क्योंकि आसानी से ऊपर वाला करणी हटेगा और नीचे करणी आएगा तो आसानी से तीन से तीन कटेगा, तो एक बटा करणी में तीन होगा, इसको ऊपर हम लोग लेकर चले जाएंगे। तो यहाँ से हो जाएगा एक्स स्क्वायर, करणी में तीन से करणी में तीन में गुणा तीन हो जाएगा, इसका मल्टीप्लाई करें तीन करणी में तीन, तीन से तीन क्या हुआ, कट गया। एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा एक बटा में, हाई करणी में तीन है तो ये करणी हटाएंगे तो एक बटा में कितना हो जाएगा, दो। क्या ये चीज़ समझ में आ रही ना, पहले ये चीज़ बता चुके हैं। यानी कि एक्स स्क्वायर बराबर हो जाए, ये हर में है और अंश में ले जाएंगे तो तीन का घात हो जाएगा एक बटा में माइनस दो। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ध्यान देने वाली बात यह है कि ये आपका स्क्वायर है और यहाँ से जब स्क्वायर हटाएंगे तो ये करणी में होगा, और करणी का मतलब ये होगा कि प्लस माइनस लगेगा, और करणी जब लगाएंगे और यहाँ से भी करणी हटाएंगे तो सिर्फ यहाँ पर हर चार हो जाएगा, तीन का घात हो जाएगा माइनस एक बटा में कितना, चार, कितना हो जाएगा, तीन का एक बटा में चार। अब आप सोच रहे हैं कि सर कैसे हुआ है, तो थोड़ा मैं विस्तार से आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे देखिए x बराबर हो जाएगा प्लस माइनस करणी में आपका होगा तीन का घात माइनस एक बटा में दो। ऐसे ये स्क्वायर हटाएंगे तो ये करणी में आप ऐसे लिखेंगे, अब जब भी वर्गमूल लगता है तो वहाँ पे आपका प्लस माइनस लिखा जाता है, ठीक है, आपको पता है। अब यहाँ पर देखिए x बराबर हो जाएगा प्लस माइनस, करणी हटाएंगे तो इसका घात एक बटा में दो होता है, यानी कि तीन का जो घात है पहले से एक बटा में दो है, अब फिर ये करणी हटाएंगे तो एक बटा में क्या हो जाएगा, दो। यही हम जो है कि डायरेक्ट यहाँ पर मान रखे हुए थे दुगुनी के चार, यानी कि तीन का घात माइनस एक बटा में कितना हुआ था, चार। तो इतना चीज यानी कि आपका मैंने जो है कि दो स्टेप काट दिए हुए थे कि ताकि आपको आपका जो है स्टेप आपका प्रोसेस थोड़ा कम हो जाए, लेकिन यहाँ पर हो सकता है समझ में नहीं आ रहा होगा तो इसलिए मैं विस्तार से आपको सिखा दिया हूँ, ठीक है। नहीं आपको विस्तार से मैं बता दिया हूँ ताकि ये माइनस एक बटा में चार जो है हम डायरेक्ट कहाँ से लिख रहे थे, ये चीज़ समझ में आ गई। इसके बाद x का मान पता हो गया, आपको पता ही है कि कभी भी बिंदु होता है तो उसमें दो वैल्यू पता होता है, उसमें दो वैल्यू दिया रहता है, एक वैल्यू x का होता है, दूसरा वैल्यू y का। अब जो है यही x का जो मान है हम लोग समीकरण नंबर एक में रख दें तो आसानी से जो है कि y का मान फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पर लिखेंगे कि समीकरण एक में, आ, समीकरण एक में क्या लिखना है, x बराबर रखना है प्लस माइनस तीन का घात एक बटा में चार, माइनस एक बटा में चार रखने पर ठीक है, चलिए तो यहाँ पर हो जाएगा y बराबर दिया हुआ है, समीकरण एक पहले लिख दे रहा हूँ, यहाँ पर दिया हुआ है x के सर पे तीन, यहाँ से y बराबर हो जाएगा x का मान पुट, पुट कीजिए तो प्लस माइनस है तीन का घात एक बटा में चार, आ, इसके पूरे का सर पे लगेगा कितना, तीन। ठीक है, अब तीन से इसके घात में गुणा होगा तीन एकम तीन, तो यानी कि y का घात हो जाएगा प्लस माइनस तीन का घात माइनस तीन बटा में कितना, चार। देखिए y का जो मान आपका फाइंड हुआ है प्लस माइनस दो वैल्यू, यानी प्लस में भी है और माइनस में भी है, और x में भी एक प्लस में भी है एक माइनस में भी है, तो एक बार माइनस वालों को एक साथ ले लेना है, एक बार प्लस वालों को एक साथ, तो बिंदु आपका हो जाएगा, यानी कि आप लिख सकते हैं बिंदु, बिंदु आपका क्या क्या हो जाएगा, एक बार प्लस वाला लीजिए तो थ्री का घात हो जाएगा माइनस एक बटा में चार, और इसमें भी प्लस वाला लेंगे तीन का घात हो जाएगा माइनस तीन बटा में चार, प्लस वाले ले लिए, और एक बार और एक बार माइनस वाला आप लेंगे तो माइनस में हो जाएगा माइनस थ्री का घात एक बटा में चार और कामा, फिर आपका हो जाएगा माइनस थ्री का घात माइनस तीन बटा में कितना, चार। तो ये जो है आपका फाइनल आंसर है, यानी कि दो जो आंसर है आपका फाइंड हुआ है। ये चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप समझ में आ गई होगी कैसे जो है कि आपको फाइंड करना है। तो ये चीज़ आपका अप्लाई किया जाएगा जब आपका कोण दिया हो तो, और वक्र या आपका, अ, समीकरण भी दिया रहेगा तो आपको ऐसे ही फाइंड कर, यानी कि वक्र आपका दिया था और कोण दिया था, तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग dy by D x निकालेंगे, वही जो dy by D x है टेन थीटा के बराबर होगा, और टेन थीटा के बराबर करके हम लोग एक्स का मान निकालेंगे। एक्स का मान निकाल करके जो भी मान एक्स का आएगा उसको समीकरण नंबर एक में रखेंगे हम लोग, तो आपका पता चलेगा कि y का मान कितना आया है, और x और y का जो दो मान आपका फाइंड होगा, यानी x और y का जो मान मिलेगा वही आपके क्या कहलाएंगे, बिंदु कहलाएंगे। यही ना पूछ रहा था कि वह बिंदु ज्ञात कीजिए जिस पर स्पर्श रेखा जो है कि एक्स अक्ष के साथ जो है कि साठ डिग्री का कोण बनाती है, तो ये जो है कि आपके दो बिंदु कंफर्म है आपको। चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न किस टाइप का है हमारे साथ जुड़ रहिएगा शुरू से लेकर अंत तक, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन। इतना आपको चीज़ समझ में आ गई है तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन किस टाइप का है हमारे साथ जो है कि जुड़े रहिएगा, और ये वीडियो आपको ज़्यादा पसंद आएगी तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर जो है कि इस वीडियो को जरूर कीजिएगा। तो चलिए हम लोग अगला देखते हैं क्वेश्चन किस टाइप का अगला क्वेश्चन आपका है, ठीक है। चलिए तो इन चीज़ों को याद रखिएगा किस तरह से जब किस टाइप का सवाल हो तो किस तरह से हम लोग प्रोसेस करना है। तो ये जो है कोण पे संबंधित था, इसके बाद वक्र पे देख लिए, स्पर्श रेखा पे देख लिए, अभिलंब पे देख लिए। अब आगे देखते हैं कि क्या दे रखा है। देखिए अगला जो सवाल है, अगला सवाल दिया हुआ है, देखिए अगला क्वेश्चन जो है y बराबर दिया हुआ है, ध्यान दीजिए, y बराबर दिया हुआ है three x square minus two x minus four, करेगी पर वह बिंदु ज्ञात करें, वह बिंदु ज्ञात करें जहां, जहां स्पर्श रेखा, स्पर्श, स्पर्श रेखा सरल, सरल, सरल रेखा, स्पर्श रेखा सरल रेखा, यानी कि 10 जो है x दिया हुआ है, इसके बाद माइनस वाई प्लस सेवन बराबर जो है जीरो के समांतर हो, समानांतर है। देखिए यहाँ पर कंडीशन दो बन रही है, ठीक है। ये तो आपका जो है ये वक्र दिया हुआ है, कोई बात नहीं वक्र दिया हुआ है तो, लेकिन स्पर्श रेखा की एक सरल रेखा जो है ये आपके समांतर है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर दे रहे हैं जहाँ स्पर्श रेखा, यह एक सरल रेखा, ये जो है आपकी सरल रेखा है तो इसके क्या है, समानांतर है। तो कभी भी आपका सरल रेखा आ जाए ना तो प्रवणता के लिए आप लोग फार्मूला अप्लाई करेंगे ये, क्योंकि सरल रेखा आती है तो y बराबर होता है एम एक्स प्लस क्या सी। ये जो है प्रवणता के लिए क्या है, फार्मूला होता है जब सरल रेखा दे रखा हो तो, यानी सरल रेखा स्पर्श रेखा जो है, सरल रेखा का समीकरण ये दिया हुआ है, जो स्पर्श रेखा इस समीकरण के समांतर है, और जब समांतर होती है तो y बराबर एम एक्स प्लस सी होता है, जहां पर हम लोग m को प्रवणता कहते हैं, हम लोग m को क्या कहते हैं, प्रवणता। यहाँ पर कंडीशन ये बनेगी कि जो dy बटा में dx है यह बराबर बनेगा किसके, m के, यानी कि इसकी प्रवणता और ये जो आपकी dy by D x निकलेगा ये वाला, दोनों मान इक्वल आपके किए जाएंगे, ठीक है। प्रश्न के अनुसार हम लोग लेंगे। क्या ये चीज़ समझ में आ रही है आपको? चलिए, तो बहुत ही अच्छी तरह से आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आने वाला है। तो यहाँ पर देखिए आपका क्या क्या दे रखा है, वक्र दिया हुआ है, तो पहले हम लोग वक्र को लेंगे, ठीक है, हल में लेंगे। वक्र दिया हुआ है, ध्यान दीजिए, वक्र दिया हुआ है y बराबर three x square minus two x minus four, ये बना इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है, इक्वेशन नंबर पहला बन गया। तो आपको हर हाल में क्या निकालना है, बिंदु फाइंड करना है ना। यहाँ पर हम लोग x के सापेक्ष अवकलन करेंगे, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, तो जब y का अवकलन करेंगे तो dy बटा में क्या होगा, dx is equal to, यहाँ पर डायरेक्ट मैं अब कर रहा हूँ, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा थ्री मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर का अवकलन आपका टू एक्स होता है माइनस टू मल्टीप्लाई एक्स का अवकलन एक होता है माइनस और चार अंक का अवकलन क्या होता है जीरो। तो यहाँ पर हो जाएगा कि dy बटा में क्या हो जाएगा, dx बराबर हो जाएगा तीन दूनी के छः एक्स माइनस दो, ठीक है। ये आपका dy by D x पता चल गया। अब जो dy by D x है ये मान लीजिए आपका समीकरण नंबर क्या है दो, समीकरण नंबर क्या है दो आप मान सकते हैं। अब यहाँ पर दिया हुआ है सरल रेखा, यहाँ पर सरल स्पर्श रेखा जो है सरल रेखा के क्या है समानता, यानी कि दिया है क्या स्पर्श रेखा। देखिए स्पर्श रेखा जो है यानी कि ये जो समीकरण दिया है, दिया है क्या, इस समीकरण को मैं ले रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर दिया है, दिया है, दिया है क्या दस x minus y plus seven is equal to क्या जीरो, ये तो आपका दे रखा है। तो ये जो आपका समीकरण है यानी कि ये स्पर्श रेखा का ये जो समीकरण है, यहाँ पर आपको निकालना है हर हाल में किसका मान, y का मान, हर हाल में किसका मान निकालना है, y का आपको मान पता करना है। यहाँ पर हम लोग ले सकते हैं, यहाँ से y का मान निकलेगा तो y बराबर हो जाएगा, इधर आएगा तो माइनस दस एक्स हो जाएगा और माइनस क्या हो जाएगा सेवन, माइनस से भाग दीजिए तो माइनस बराबर हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा दस एक्स और ये हो जाएगा प्लस सेवन, ठीक है। अब व्यापक रूप आपका क्या होता है, अभी बताए हैं, व्यापक, व्यापक रूप आपका होता है y बराबर होता है एम एक्स प्लस क्या c, जहां पर m बराबर क्या मिला है आपका दस मिला है। ये बना इक्वेशन नंबर थर्ड। तो समीकरण एक और समीकरण दो को आपको इक्वल करना है क्योंकि दोनों ही पूर्णता है, dy by D x और ये जो है आपका m का जो मान निकला हुआ है, दोनों आपके क्या होंगे, इक्वल आपके होंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ स्पर्श यानी कि लिख देंगे आप सिर्फ समीकरण एक और समीकरण दो से आप ले सकते हैं। समीकरण यहाँ पर लिख दें ए, समीकरण दो व तीन से, यानी कि यहाँ पर आपका हो जाएगा कि जो dy by D x यानी कि m का जो मान है आपका मिला है कितना दस, जो कि ये dy by आपका क्या है डी एक्स। ये समीकरण एक समीकरण दो से आप लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा कि dy बटा में डी एक्स जो है इसी को हम लोग कहते हैं क्या, प्रवणता कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, प्रवणता हम लोग कहते हैं। तो प्रवणता आपका आप प्रवणता कहते हैं तो dy by D x का मान आपका निकला हुआ है छः एक्स माइनस टू और m का मान जो फाइंड हुआ है आपको क्या है दस। यहाँ से आपका हो जाएगा छः एक्स इजकल टू हो जाएगा दस प्लस टू, तो यहाँ पर हो जाएगा छः एक्स बराबर हो जाएगा बारह, छः कम छः, छः दूनी के बारह, तो एक्स बराबर कितना हुआ दो। क्या यहाँ पर x का मान फाइंड हो चुका है, ठीक है। जब x का मान मिल गया तो x का मान समीकरण नंबर एक में क्या करें, रख देते। यहाँ पर लिखेंगे आप इस समीकरण एक में x बराबर दो रखने पर रखेंगे तो समीकरण एक है आपका y बराबर है three x square minus two x minus four. रखेंगे तो y बराबर हो जाएगा थ्री मल्टीप्लाई टू का square minus two multiply two minus four. Y बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री मल्टी, यहाँ पर करिए दो का स्क्वायर दो दूनी के चार, चार तीन कितना हो जाएगा बारह माइनस दो दूनी के चार माइनस चार, यहाँ पर हो जाएगा y बराबर हो जाएगा बारह माइनस आठ, यहाँ से y बराबर हो जाएगा कितना चार। X का मान y का मान निकल गया। अब आपको हर हाल में बिंदु पता करना था ना, तो बिंदु पता करना था तो बिंदु क्या क्या हो जाएगा ध्यान दीजिएगा। बिंदु आपका हो जाएगा, बिंदु बराबर हो जाएगा, पहले x का मान रखिए, इसके बाद किसका y का मान यानी कि चार। ये है आपका फाइनल आंसर, ठीक है। तो मेरे प्रिय छात्रों उम्मीद है कि ये चीज़ आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई है। जो भी इस वीडियो में क्वेश्चन का सोल्यूशन मैं कराया हूँ स्टेप बाय स्टेप आपको समझाया गया है, और ये वीडियो आपको ज़्यादा पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक शेयर अपने दोस्तों में जरूर कीजिएगा। तो इसी तरह से हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और अभी तक हमारे चैनल हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा, ताकि जब भी हम लोग इस टाइप की वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचते रहेगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।